वेलकम बेक टू मैं चानल मुस्कान मिस्टरा व्लॉग तो आज मैं आप लोग के साथ सेर कर रही हूं पालक पनीर रेसपी आप लोग को यह रेसपी पसंद आए तो वीडियो को लाज तक देखिए चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना बहुत ही इजी इसको बनाना और ब प्याज दो बड़े कुछ लेसन के कलियां कुछ अद्रग के टुकड़े और दो बड़े टमाटर और धनीय पत्ता मेने थोड़ा सा कट कर लिया है और थोड़े सी हरी मर्च लिये और यहां पर मैंने मैं अच्छे से मिक्स करदूंगी और और मैंने लिया हें कुछ गरम झाले जिससे मैं फ्राइा करूँगी यह है एक कैटूरी पणी उमयने फ्रेश लिया है और इसको मैंने क्यूब में कट कर लिया है और यह है पनीर को ऊटे-मसाला तो मैं में यहाँ पर थोड़े से पनी मसाला भी उस करूंगी है यहाँ पर मैं पानी एक बरगूने में एक रख दिया है गरम होनी के लिए वह अच्छे से वौईल हो गया है तो उस्कों मैं यह चीज अब नबबाब को फाल जली जादा करने से और टब नियुट के लिए रहा जादा करने से लिए दाग करने जाता है तो अच्छा लेथा है तब तक याँ पर पनीर अब फ्राय कर लूँगी तब तक ये तो ये थोड़ा पाल दूड़ाओ कर लूगे तो लोगे तो नम जब खुछ तो पनीर अलगी टेस्ट आता है है और यहां पे आपे यह पर नहीं लिए पनीर को फृइय करने के लिए है तो अब मैंने यहां पे दो बड़े चमश मैंने डाल दिया है और इसमें अमें सारे जो पनीर रहे हैं उनको अच्छे से मैं फृइय कर दूंगी नियुक्त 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 नियुक उसको मैं मसाला इसमें रेडी कर दूंगी तो यहां पर मैंने कुछ खड़े मसाले जो मैंने रखे थे वो डाल दी है और थोड़े से मैंने हींग डाल दी है और यहां पर मैं जो मैंने अद रख के टुकड़े रखे थे वो डाल दी है लेसन की कलियां और इन सब को मैं थोड़ा सा फ्राइ कर दूंगी फ्राइ करके और इसका जो पीसते हैं जब मसाला जो इसकी ग्रेवी बनाते हैं वो बहुत टेस्टी लगता है और आप लोग देखना उसका कलर भी बहुत प्याराता है तो जब भी अगर पनीर बनाए तो पह असे पनीर की सब्जी भी भी तो बहुत इसको उसकी बनता है तो यहां पर मैं ज्यादा यह करूंगी नौर्मल लुआ करना है सिर्फ पांच मिनटवी इसको फ्राइ करना है दे इसको मैं एक प्लेट मो あり निकाल लोंग और थोड़े धर तो ठं़ ने दूंगी क्योंकि गर् तब तक के लिए मैं यह देख लूँगी कि मेरा पालक जो मैंने वाइल करने के लिए रखा था वह अच्छे से वाइल हुआ है या नहीं तो आप लोग देख लीजिए कि अच्छा वाइल हो चुका है और यह एक गड़ी पालक था और वह इतनू सा हुआ है और अब मैं पालक मैं अच्छे से पीस लोगी और इसकी प्योगरी बना लोगी तो यहां पे मैंने पालक को पीस लिया और उसी पालक में यह जो मैंने फ्राय की था प्याज ल 합니다 नदग ओ अब अब चलते हैं तो मैं यहां पर डाल ना है तो इस anderen डाला जैना नानल कि दोना आपक पालक ऑल भाले भाल है दोकार लाक नान तकता एंस दिल एक पारिकर को फूह अधिया तो प्रीन कर दोकितनी पैलक निझे सांगान हूं टो वार पर को थोड़े चेंज ना हो जाए के समी हम अब अब फ़क्षे chips पड़के साइसं में एक चमद्वाबर न के तो इसंते लादा प्रिआ आपके मसाला डालने से जो ग्रेवी होती है वो और भी टेस्टी लगती है तो और जो मैंने यहां पर पनीर फ्राई करके रखा था वो इसमें इसमें मैं डाल दूंगी और थोड़े देर इसको पका दूंगी अच्छे से सिर्फ दो तीन मिनट तक पकाना है और मस्ट हमारे यह जो प इसकर डाल दूंगी तो इससे और भी टेस्टी लगता है यहां पर फ्रेस्ट मलाई भी यूज़ कर सकते हैं तो मैं फ्रेस्ट मलाई नहीं था तो मैंने वह यूज़ नहीं किया है तो यहां पर मैंने पनीर यूज़ किया है इससे जो टेस्ट आता है ग्रेवी में वह आप देख सकते हैं आप लोग कि इसकी जो ग्रेवी है वो इतनी टेस्टी लग रही है और बल्कुर रेस्टरेंट स्टाइल मैंने ट्राइ किया है बनाना तो आप लोग भी जरूर इसको ट्राइ करिएगा और बताइगा कि आप लोग को ये मेरी रेसिपी पसंद आई या नह झाल